ये मैंने एक गोभी का फूल लिया है, इसे मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। अब इसके मैं बड़े बड़े से जो फूल हैं इसके हम अलग कर देंगे कट करके। अब मैंने एक पतीले में पानी को गर्म कर लिया है, इसके अंदर मैं सारी गोभी डाल दूँगी। इसे हमें एक बॉईल आने तक इसी तरह से ढक देना है। एक बाउल में मैं लूँगी थोड़ा सा नमक आधी छोटी चम्मच, साथ में कश्मीरी लाल मिर्च आधी चम्मच, थोड़ी सी हल्दी और बिल्कुल थोड़ा सा चाट मसाला, सभी को मिक्स कर लेंगे। इसमें डालूँगी मैं थोड़ा सा पानी, अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे पानी के साथ। अब इसमें मैं और थोड़ा सा आधा कप मैंने पानी और डाल दिया है। पूरे पानी को मैंने मिक्स कर दिया है। अब जो हमारी गोभी है, ये देखिए गोभी काफ़ी गर्म हो चुकी है अच्छी तरह से पानी में से निकाल के अब मैंने इसके अंदर डाल दिया है। जो मसालों का फ्लेवर है वो गोभी के अंदर आ जाएगा। अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है मसालों के साथ गोभी को। देखिए अब मैंने प्लेट में सारी गोभी निकाल लेनी है। तो ये सारी गोभी को प्लेट में निकाल लिया है। और जो हमारा जो पानी बच गया था इसके अंदर मैंने डालूंगी एक कप बेसन, थोड़ा सा बेसन मैं रख लूँगी। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब इसमें फिर मसाले ऐड करेंगे। देखिए हमने चाट मसाला और नमक पहले से भी डाला हुआ है, थोड़ा सा कम ही डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। थोड़ा सा चाट मसाला मैं और डालूँगी। तो एक मैंने डाली हरी मिर्च बारीक कटी हुई और धनिया की पत्ती, इसके भी मैंने धो के काट लिया था। सभी को हमने ऐड कर लिया है। अब मिक्स करेंगे इसका एक हम एक स्मूथ बैटर तैयार करेंगे। बैटर हमें ज़्यादा ढीला नहीं रखना, बैटर हमें इसका टाइट ही लगाना है। देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए। अब देखिए जो हमारे गोभी का फूल हमने बॉईल करके रखे हुए थे, एक एक करके हम इसे फ्राई करेंगे। ऑयल भी हमारा तेज़ गर्म हो चुका है। इसे बस हम पाँच मिनट के लिए ही फ्राई करेंगे। हाफ फ्राई करना है हमें, पूरी तरह से हमें इसका कलर नहीं चेंज करना। ये देखिए बस इससे ज़्यादा हमें इसे फ्राई नहीं करना। अब इसे हम बाहर निकाल लेंगे। सारी गोभी को देखिए मैंने बाहर निकाल लिया है।
ये देखिए, हाफ फ्राई हो चुकी है हमारी गोभी। अब हम एक प्लेट में एक एक पीसेस करके इसके जो बीच में से सेंटर में से कट लगा देंगे। ये देख सकते हैं, सारी गोभी के फूल जो है हमने इसी तरह से कट लगा के रख देने हैं। अब पाँच मिनट के बाद हम इसे दोबारा ऑयल में डालेंगे। ऑयल देखिए हमारी जो गैस की फ्लेम है बिल्कुल हाई रखी हुई है मैंने, उसमें हम इसे फ्राई करेंगे अच्छी तरह से। अब इसका बिल्कुल गोल्डन ब्राउन आने तक कलर इसी तरह से हम इसे फ्राई करने तब तक हम फ्राई करेंगे। देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे और ये काफ़ी क्रिस्पी बनकर तैयार हुए हैं चटपटे पकौड़े हमारे। एक बार आप ज़रूर ट्राई करिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करिए। ना तो हमने इसके अंदर चावल का आटा डाला है ना ही कुछ और, और ये बिल्कुल क्रिस्पी बनकर तैयार हुए हैं। ये देखिए अब हम इसे सर्व करेंगे। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।